नमस्ते दोस्तों, RBSE Class 12th हिंदी अनिवार्य के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये वीडियो है। संवाद सेतु जो बुक है उसमें से 12 मार्क्स के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्ज़ाम में आएंगे। संवाद सेतु बुक से vividhprakarkelekhan जो टॉपिक है उस उसके इम्पोर्टेंट प्रश्न उत्तर का ये वीडियो मैंने तैयार किया है। इस वीडियो में फीचर, सम्पादकीय और संपादक के नाम पत्र, ये तीन महत्वपूर्ण टॉपिक है। सबसे पहला टॉपिक है फीचर। फीचर किसी भी रोचक विषय का, इंटरेस्टिंग विषय का मन को अच्छे लगने वाला जो विवरण है वो जब किसी समाचार पत्र में प्रकाशित होता है वो फीचर कहलाता है। फीचर रोचक विषय का मनोरम और विस्तृत प्रस्तुतिकरण होता है। फीचर का जो लक्ष्य होता है वो मनोरंजन करना होता है, सूचना देना और जानकारी को जनता के उपयोगी ढंग से प्रस्तुत करना होता है। किसी विषय विशेष से संबंधित जानकारी को आत्मनिष्ठ शैली में प्रस्तुत करने से जन सामान्य को वह जानकारी अपने स्वयं के जीवन से जुड़ी हुई प्रतीत होती है। ये फीचर होता है। फीचर लिखने वाला लेखक स्वयं के विचार एवं प्रतिक्रिया पाठक को अपने लिए उपयोगी महसूस होते हैं। लेख व समाचार से थोड़ा अलग श्रेणी का यह लेखन पाठक की कल्पना शक्ति और मन स्थिति को भी प्रभावित करता है। तो फीचर, फीचर जो होता है वो इंटरेस्टिंग होता है पाठकों के लिए। दूसरा जो प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों में फीचर से आप क्या समझते हैं? रेडियो और टेलीविज़न के लिए लिखे जाने वाले फीचर को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम का फीचर कहते हैं। आजकल टीवी और रेडियो न्यूज़ में भी इसका काफ़ी प्रयोग होता है। रेडियो रूपक तो पहले काफ़ी लोकप्रिय हुआ करते थे, लेकिन अब टेलीविज़न पर बहुत सारे जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो भी फीचर का उपयोग कर रहे हैं। डिस्कवरी और नेशनल ज्योग्राफिकल जैसे जो चैनल्स हैं, इन चैनल्स में फीचर किसी भी दर्शक को अपनी ओर आकर्षित कर देते हैं, मंत्रमुग्ध कर लेते हैं।
अगला देखिए, श्रव्य दृश्य माध्यमों के लिए फीचर लेखन से क्या तात्पर्य है? रेडियो फीचर या टीवी फीचर यूँ तो जो अखबार के फीचर की भांति होते हैं, लेकिन रेडियो और टीवी के जो फीचर हैं वो थोड़े अलग प्रकार से लिखे जाते हैं, क्योंकि उसमें विजुअल सामग्री भी होती है। रेडियो फीचर वह फीचर है जो रेडियो के श्रोताओं को समाचारों से भी आगे की जानकारी प्रदान करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। रेडियो फीचर को श्रोता न तो देख सकते हैं न पढ़ सकते हैं, लेकिन रेडियो फीचर की सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि शब्दों को न पढ़ने वाले श्रोतागण भी इसका आनंद उठाते हैं, यानी जो निरक्षर है, पढ़े लिखे श्रोता नहीं हैं, वो भी रेडियो फीचर का पूरा आनंद लेते हैं। दूसरी ओर टेलीविज़न फीचर की यह विशेषता होती है कि इसमें शब्दों के साथ साथ पिक्चर्स भी होती है, पिक्चर्स होती हैं, वीडियो क्लिप्स भी शामिल होती है। सजीवता, गति और दृश्यात्मकता के कारण टेलीविज़न फीचर अपने आप में विशेष विशेष होते हैं, स्पेशल होते हैं। टेलीविज़न फीचर्स दर्शकों को इसलिए भी ज़्यादा प्रभावित और मंत्रमुग्ध कर कर देते हैं क्योंकि इसके अंदर वॉइस होती है, पिक्चर्स होते हैं और वीडियो क्लिप्स होती है। दर्शक इन्हें देखकर, सुनकर, महसूस करके इसका पूरा आनंद लेते हैं। अगला प्रश्न देखिए इस टॉपिक का, सम्पादकीय क्या है? किसी भी समाचार पत्र में जो छपने वाली खबरें होती है उनको फाइनल करने वाला जो व्यक्ति होता है, उन खबरों पर अंतिम निर्णय लेने वाला जो व्यक्ति होता है, वो उस समाचार पत्र का संपादक कहलाता है। सम्पादकीय किसी भी समाचार पत्र का महत्वपूर्ण भाग होता है। किसी भी ज्वलंत मुद्दे, समसामयिक मुद्दे या घटना पर स्वयं समाचार पत्र का जो दृष्टिकोण है, विचार है, वो संपादक अपने द्वारा व्यक्त करता है, यह संपादकीय कहलाता है। संपादकीय संक्षेप में तथ्यों और विचारों की ऐसी तर्कसंगत और सुरुचिपूर्ण प्रस्तुति है जिसका उद्देश्य मनोरंजन, विचारों को प्रभावित करना या किसी समाचार को इस तरह प्रस्तुत करना है जिससे सामान्य पाठक भी उसका महत्व समझ सके।
सम्पादकीय के बिना समाचार पत्र का प्रकाशन अधूरा है, कैसे समझाइए। संपादकीय संपादक को पाठक के साथ जोड़ने की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। गंभीर व चिंतन योग्य घटनाओं तथा मुद्दों को पाठक के सामने तार्किक ढंग से प्रस्तुत कर उसे सोचने के लिए प्रेरित करना संपादकीय का मुख्य उद्देश्य होता है। संपादकीय के अभाव में समाचार पत्र केवल सूचना पहुंचाने का माध्यम ही बनकर रह जाता है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि संपादकीय के बिना कोई भी समाचार पत्र अधूरा है। अब संपादकीय लेखन की क्या विशेषताएं होनी चाहिए? संपादकीय लेखन संपादक के व्यक्तित्व के विचारों का परिचायक होता है। अतः प्रत्येक संपादक की लेखन शैली अन्य से भिन्न होती है। एक अच्छे संपादकीय की विशेषताएं: संपादकीय को यथासंभव वस्तुनिष्ठ, निर्भीक, दूरदर्शी व मार्गदर्शक होना चाहिए। यह संबंधित मुद्दे या घटना पर विचारों को उद्वेलित करने वाला होने के साथ साथ सुझाव देने वाला भी हो। संपादकीय द्वारा व्यक्त की गई आलोचना केवल संपादक के व्यक्तिगत विचार न होकर तार्किक व निष्पक्षता से युक्त होना चाहिए। यह एक बौद्धिक लेखन है, अतः विषय वस्तु को सुसंगत एवं समग्र रूप से व्यक्त किया जाना चाहिए। संपादकीय लेखन का कार्य किन रूपों में किया जाता है, ये देख लीजिए आप। संपादकीय लेखन का कार्य दो रूपों में किया जाता है। एक जो बात संपादक कहना चाहता है और दूसरा वह उसे कैसे और किस रूप में कहना चाहता है। ये आगे और कुछ प्रश्न दे रखे हैं। एक देखिए दसवां प्रश्न ये, संपादक के नाम पत्र स्तंभ में प्रकाशन योग्य सामग्री के चयन में किन तथ्यों को ध्यान में रखा जाना चाहिए? संपादक के नाम पत्र स्तंभ में प्रकाशन योग्य सामग्री के चयन के दौरान सामग्री की उपादेयता, प्रासंगिकता और सामयिकता का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। सामग्री से संपादक का सहमत या असहमत होना महत्वपूर्ण न होकर उसकी उपादेयता महत्वपूर्ण होती है। आलोचनात्मक पत्रों में यह देखना आवश्यक है कि आलोचना विषयपरक व तर्कसंगत हो, न कि व्यक्तिगत आक्षेप लगाया जाए। एक और प्रश्न है, मैं आपको बता देता हूँ, फीचर लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए।
फीचर लेखन के लिए किन किन बातों का ध्यान रखा जाना आवश्यक है? जिस विषय या घटना पर फीचर तैयार किया जाना है उससे संबंधित व्यापक एवं प्रामाणिक तथ्यों का संग्रह किया जा, जाता है। तथ्यों के संग्रह के साथ ही फीचर के एक उपयुक्त उद्देश्य का निर्धारण किया जाता है। उद्देश्य उद्देश्य निर्धारण एवं तथ्य संग्रह के उपरांत फीचर लेखन का काम किया जाता है। फीचर सहज और सहज भाषा में लिखा जाना चाहिए, आत्मपरक शैली में हो। फीचर के लिए ऐसे शीर्षक का चयन किया जाए जो पाठकों के मन में जिज्ञासा उत्पन्न करे। फीचर का जो आमुख है प्रभावी और आकर्षण आकर्षक हो। फीचर में प्रभावी संप्रेषणीयता के गुण का समावेश करने के लिए उचित रूप से उसमें पिक्चर्स हो, ग्राफिक्स हो, इनका उपयोग भी किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, ट्वेल्थ हिंदी अनिवार्य संवाद सेतु में vividhprakarkelekhan से संबंधित ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।